हेलो फ्रेंड्स आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल एड़ो गलोरी लार्निंग एठ होम में अक्सर हम कुछ वर्ड्स को यूज करते हैं और कई बार उनके यूज में कनफ्यूजन हो जाता है हम कुछ समझ नहीं पाते की हम कुण सा वर्ड्स करें या किस वर्ड का पर्टिकॉलर वर्ड का सेंस क्या है है आज हम इस वीडियो में डिसकॉस करेंगे तीन वर्ड़ हमारे हैं economic के क्यों मिकल और il mails इन थ्री वर्ट्स को हम डिस्कस करेंगे कि इनका क्या मिनिंग है कि इस तरह से हम इनको यूज कर सकते हैं कैसे यूज कर सकते हैं इकोनोमिक का मतलब होता है आर्थिक ये एक एजेक्टिव की तरह काम करेगा connected with the economy of a country or region अर्थ व्यवस्था से जूड़ी होई जो चीज है उसको कहते हैं आर्थिक तो ये क्या होगा हमें साइजेक्टिव होगा the economic growth of India is very high भारत की जो आर्थिक बड़त है तरक्की है वो बहुत ज़्यादा है second word होता है ये हमारा economical economical का मतलब होता है सस्ता अब बिल्कूल इसी तरह का word है लेकिन meaning क्या है इसका सस्ता कोई cheap cheaper in fact किसी चीज से सस्ता होना something that is cheaper to use or operate than something similar जैसे आप गाड़ी चलाते हैं तो गाड़ी में क्या है diesel भी डल सकता है petrol भी और gas भी तो economical कौन सा है gas सब को पता है gas सस्ती पढ़ती है we should use economical transport system economical भी हमारा क्या है adjective है economical transport system सस्ता हमें यूज करना चाहिए economic आर्थिक economical सस्ता economics जो तीसरा word है इसको कहते हैं ये एक subject है basically जिसमें हम सारी economic activity discuss करते हैं जिस subject के अंदर उसको कहते हैं economics शास्त अर्थ शास्त the study of how money is earned spent and controlled within a country किसी देश में जो पैसा है कैसे कमा जाता है खर्च किया जाता है control किया जाता है पूरी जो अर्थ विवस्ता है उसके बारे में जो इध्यन करते हैं वो subject का नाम क्या है economics है he is now in second year at DU डेली उनिवर्सिटी studying economics economics पढ़ रहा है तो जिसमें सारे उपर की चीज़े आ जाएंगे इस तरह से हम इन तीन वर्ट्स को यूज कर सकते हैं इकोनोमिक, economical, economics दोस्तों इन वर्ट्स के अलावा मेरी आपसे request है कि आप जो भी इसमें डाला जा रहा है उस पर comments जरूर कीजे अब मेरा आपका आज का question होगा economy वर्ड को आप use करेंगे अपने sentence में और comment box में डाल दें economy economy को आप discuss करेंगे इसको meaning डालेंगे और इसका एक comment box में sentence बना करके आप डाल देंगे आप comment डालेंगे आपको अच्छा लग रहा है आपको को improvement चाहिए आपको को specific information चाहिए English से related या कि अपने career से related वो सारी चीजे हम इसमें discuss करेंगे और इस चैनल को बेतर बना पाएंगे जिससे आपको ज़्यादे ज़्यादे benefit हो यही हमारा objective चैनल को continue करने का इसको आप share भी कीजिए अपने साथियों के साथ उनसे subscribe कराईए और bell icon प्रेस करवाईए जिससे नए notification जितने भी हमारे वीडियों हमसे में डालते हैं हमसके notification आप लोगों को मिलते रहें happy learning thank you very much for watching this video